Bismillahirrahmanirrahim. DAWN CHILDREN ACADEMY students, today I will teach mathematics to class 3rd. Students, open your book, page number 44, exercise number 11, question number 4, question number 5, 6, 7 and question number 8 is your homework. मैं आपको अब क्वेश्चन नंबर 4 से तब 8 तक तमाम सवाल समझा देती हूँ आपको करना कैसे हैं। आप यूट्यूब पर देखेंगे, समझेंगे, लेकिन उतारेंगे नहीं बिल्कुल, और ख़ुद से अपनी एक्सरसाइज बुक पे, अपनी कॉपी पे करके और स्कूल में जमा कराएंगे। बच्चों, आप लोगों को ये होमवर्क स्कूल में जमा कराना है और पुरा-, पुराना होमवर्क जमा करना है और नया होमवर्क लेके जाना है। स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 4 समझिए। There are 3240 lines in an exercise book of 120 pages. How many lines are there in each page? इस सवाल का मतलब ये है कि एक कॉपी पर तीन हज़ार दो सौ चालीस, three thousand two hundred forty lines हैं और कॉपी पे जो पेजेस हैं, सफ़े हैं, वो 120 हैं, 120 सफ़े हैं। तो ये बताओ कि ये तो टोटल पूरी कॉपी में 3240 लाइंस है ना, तो एक सफ़े पर हमें मालूम करना है कितनी लाइंस होंगी। लाइनों पे लिखते हैं ना आप लोग। देखिए, सबसे पहले डेटा इस तरह बनाएंगे। Number of lines in 120 pages, जो लाइनों की तादाद है 120 सफ़ात पे, वो है 3240। हमें मालूम करना है एक पेज पे लाइनों की तादाद। Number of lines in one page, एक पेज पे कितनी लाइनें हैं ये मालूम करने के लिए हम 3240 को 120 से डिवाइड देंगे। बच्चों ये देखें, डिवाइड दिया 120 से, किसको? 3240 लाइंस पूरी कॉपी पे हैं और हमें 120 से, और 120 पेजेस हैं, 120 पेजेस पे इतनी लाइंस हैं। एक पेज पे मालूम करने के लिए कि एक पेज पे कितनी लाइंस हैं ये मालूम करने के लिए डिवाइड देना पड़ेगा। 120 में, 120 में 3 डिजिट है, तो इधर के भी हम 3 डिजिट पहले ले लेंगे। वन ट्वे-, ये अब 3 डिजिट लेंगे तो हो, नंबर बनेगा हमारा 324। 121 ज़ा 120, 102 ज़ा टू हंड्रेड फोर्टी, थ्री ज़ा ज़्यादा हो जाएगा। और हम इसको अब आपको टेबल वन हंड्रेड ट्वेंटी का तो नहीं आता होगा ना, तो आपकी रफ में वन ट्वेंटी को टू से मल्टीप्लाई करके रफ कॉलम में देख लीजिएगा टू हंड्रेड फोर्टी आएगा। वन हंड्रेड ट्वेंटी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे? टू से, तो आपका टू हंड्रेड फोर्टी आएगा। थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर में से फोर में से ज़ीरो माइनस करें, फोर रिमाइंडर। अब यहाँ तो टू है, इसने बराबर से लिया, ये क्या बन गया? ट्वेल्व। ट्वेल्व में से फोर माइनस कीजिए एट, टू में से टू हमने माइनस करा, कुछ बचेगा नहीं। अब हमने ये ज़ीरो उतारा, ज़ीरो उतारा तो फिर हमारा अब जो फिगर बन गई, नंबर बन गया, वो एट हंड्रेड फोर्टी है। वन हंड्रेड ट्वेंटी सेवन ज़ा एट हंड्रेड फोर्टी। अब आपको तो नहीं आता ना टेबल, आप देखिए कैसे मालूम करेंगे। तो स्टूडेंट देखिए वन ट्वेंटी टू ज़ा तो टू फोर्टी एट एटी फोर बचा, ये ज़ीरो हमने लिया तो एट हंड्रेड फोर्टी हमारी, हमारा नंबर बन गया। अब वन हंड्रेड ट्वेंटी सेवन ज़ा एट हंड्रेड फोर्टी, तो इसका मतलब ये हुआ कि एक पेज पे कितने पेज, अ, कितनी लाइंस हैं? ट्वेंटी सेवन लाइंस हैं। हम आंसर लिख देंगे कि एक पेज पे twenty seven lines, there are twenty seven lines on या इन वन पेज। और अब हम, अब मैं ये भी बता दूं कि वन ट्वेंटी का टेबल आपको नहीं आता तो वन ट्वेंटी टू ज़ा कैसे मालूम करेंगे, सेवन ज़ा कैसे? टू ज़ा मालूम करने के लिए वन ट्वेंटी टू ज़ा टू से मल्टीप्लाई कर दें, टू ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, टू हंड्रेड फोर्टी। वन ट्वेंटी सेवन ज़ा मालूम करने के लिए सेवन से रफ कॉलम में मल्टीप्लाई कर दें, सेवन ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, वन कैरी, सेवन वन ज़ा सेवन एंड वन एट, एट हंड्रेड forty. Question number five, there are three sixty four days in fifty two weeks. Fifty two weeks यानी फिफ्टी टू हफ्तों में दिन कितने होते हैं? Three hundred sixty four. How many days are there in one week? एक हफ्ते में कितने दिन, एक हफ्ते में how many days are there in one week, एक हफ्ते में फिर कितने दिन होंगे? वैसे तो तुम्हें ज़ुबानी याद है कि एक हफ्ते में सात दिन होते हैं ना, पीर, मंगल, बुध, जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. मगर हम उसको सॉल्व कैसे करेंगे, ज़बानी थोड़ी हमें इम्तहान में जवाब देना है। थ्री हंड्रेड सिक्सटी फोर को डिवाइड दे दीजिए फिफ्टी टू से, थ्री हंड्रेड सिक्सटी फोर को फिफ्टी टू, फिफ्टी टू सेवन ज़ा थ्री हंड्रेड सिक्सटी फोर। अब फिफ्टी टू का टेबल आपको नहीं आता तो आप सेवन ज़ा मालूम कैसे करेंगे? ये देखिए फिफ्टी टू सेवन ज़ा, सेवन से मल्टीप्लाई दीजिए, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, वन कैरी, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव एंड वन थर्टी सिक्स, थ्री हंड्रेड सिक्सटी फोर ये आ गया। तो फिफ्टी टू वीक्स में दिन कितने हैं? Three hundred sixty four. One week में three sixty four divided by fifty two का आंसर क्या आया? सेवन डेज। वन वीक में सेवन डेज।
Now question number 6, there are 816 students in a school. एक स्कूल में 816 तालिब इल्म है। If each class है 68 स्टूडेंट, अगर हर क्लास में 68 बच्चे हों, तालिब इल्म हों, find the number of classes in the school. तो बताओ स्कूल में कितनी क्लासेस हैं टोटल। तो टो, हम डेटा बनाएंगे। टोटल स्टूडेंट्स 816, ईच क्लास है कितने स्टूडेंट्स, ईच क्लास है 68 स्टूडेंट्स। तो 68 से 816 को डिवाइड दीजिए, आपका आंसर आएगा 12 क्लासेस। अब मैं आपको डिवाइड करना सिखाती हूँ। देखें बच्चों, टोटल स्टूडेंट्स स्कूल के अंदर हैं 816 और एक क्लास में बच्चे हैं 68, उससे हमने डिवाइड दिया। 68 वन ज़ा 68, 81 में से हमने माइनस करा 68 को, तो हमारा क्या बचा रिमाइंडर 13। 6 उतारा तो ये नंबर हमारा बन गया 136। 68 टू ज़ा 136। और मैंने आपको सिखा दिया है टेबल 68 का आपको नहीं आता तो आपने वो देखें रफ कॉलम में आप देखिए 68 को 2 से मल्टीप्लाई कर दें, क्या आ गया 136, वो यहाँ लिखा। तो इसका मतलब आ, स्कूल के अंदर कुल क्लासेस कितनी है, 12। 12 classes are there are 12 classes in that school. Question number 7 देखिए, 16 हैंकरचीफ्स, हैंकरचीफ्स रुमाल, can be packed into one box. एक डब्बे में 16 रुमाल पैक किए जा सकते हैं। How many such boxes are needed for packing 1264 handkerchiefs? कितने डब्बों की ज़रूरत होगी अगर रुमाल 1264 रुमालों को हमें पैक करना हो तो हमें डब्बों की तादाद बताओ। एक डब्बे में कितने पैक हो सकते हैं बच्चों बताओ? 16। 16 हैंकरचीफ रुमाल। हैंकरचीफ की स्पेलिंग भी याद होनी चाहिए बच्चों को। अच्छा, तो हम डेटा किस तरह बनाएंगे? टोटल हैंकरचीफ 1264। अब 16 handkerchiefs are there in one box, in one box में 16 हैंकरचीफ्स हैं, तो 1264 हैंकरचीफ्स के लिए डब्बे हमें कितने चाहिए हैं ये मालूम करने के लिए हम 1264 को 16 से ये डिवाइड दिया। ये देखें 16, अब ये, ये 12 16 से छोटा है, इस वजह से हमें 3 डिजिट लेना पड़ेंगे। 1 2 6, क्या नंबर बना 126। 16 सेवन ज़ा 112 और 126 माइनस 112 माइनस कीजिए 112, 126 में से आपका क्या रिमाइंडर आया 14, 4 ये उतारा 144, 16 नाइन ज़ा 144। हो सकता है बाज़ बच्चों को 16 का टेबल याद ना हो, तो सेवन ज़ा मालूम करने के लिए 16 को 7 से मल्टीप्लाई दे दीजिए, नाइन ज़ा मालूम करने के लिए 16 को 9 से मल्टीप्लाई दे दीजिए। देखिए रफ कॉलम में सेवन ज़ा मालूम करने के लिए आप सिक्सटीन को सेवन से मल्टीप्लाई देंगे तो वन हंड्रेड ट्वेल्व आपका पहले स्टेप में आ गया, और नाइन ज़ा मालूम करने के लिए वन हंड्रेड फोर्टी फोर आपका नेक्स्ट स्टेप में आ गया। ठीक है ना। अब क्वेश्चन नंबर एट है आपका। Question number eight, six sixty five apples were divided equally. Six hundred sixty five सेब है, उन्हें बराबर तकसीम करना है और बास्केट्स के अंदर पैक करना है, यानी हर बास्केट के अंदर एक बराबर सेब की तादाद रहे। How many apple did each basket contain? बताओ फिर कितनी तादाद हर बास्केट के अंदर रखी जाए कि वो पूरे पूरे डिवाइड हो जाए हर बास्केट के अंदर। हम डेटा बनाएंगे नाइनटीन बास्केट्स, नाइनटीन बास्केट्स के अंदर कितने सेब हैं? Six hundred sixty five. One basket, अब हमें मालूम करना है एक बास्केट में कितने सेब होंगे, तो one basket has six hundred sixty five divided by nineteen, nineteen से सिक्स सिक्सटी फाइव को डिवाइड दीजिए, नाइनटीन थ्री ज़ा fifty seven, sixty six minus fifty seven, minus कीजिए, माइनस करना आता है आपको, बराबर से ले लीजिए अगर कम है, सिक्स छोटा है तो। अब आपका यहाँ सिक्सटी सिक्स में से फिफ्टी सेवन माइनस कीजिए, निकाल दीजिए, तो आपका क्या बचा? नाइन। आपने ये फाइव उतारा तो आपका नंबर बन गया नाइन्टी फाइव। नाइनटीन फाइव ज़ा नाइन्टी फाइव। अब आपका एक बास्केट में सेबों की तादाद कितनी है? थर्टी फाइव एप्पल्स। ये आपका आंसर है। स्टूडेंट्स अपनी चेक करी हुई कॉपी स्कूल आकर लेकर जाइए और, और अपना पहले का जो होमवर्क आपको दिया गया था वो जमा करा के जाइए, और नया होमवर्क आपको बिल्कुल neat and clean hand writing में और ख़ुद करना है, किसी से पूछना नहीं है। यूट्यूब पे समझिए और ख़ुद से करिए और घर में किसी से करवाना नहीं है आपको। इसके अलावा बहुत से बच्चों की अभी तक स्कूल की फ़ीस जमा नहीं हुई है, स्कूल की फ़ीस जमा कीजिए।